हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। फाइनली जो है bihar ayush के थर्ड राउंड का सीट अलॉटमेंट आ गया है। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे आपको सीट अलॉटमेंट रिजल्ट चेक करना है, आपको सीट अलॉटमेंट हुआ है या नहीं हुआ है, अपग्रेड हुआ है कि नहीं, या वही कॉलेज फिर से आ गया है, इसके बारे में पूरी डिटेल में जानेंगे। अपना सीट अलॉटमेंट लेटर कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, थर्ड राउंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग पूरा प्रोसेस जो है हम आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। जो भी बच्चे bihar ayush के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। सारा इन्फॉर्मेशन जो है मॉपअप राउंड यानी कि वैकेंसी स्ट्रे राउंड के रिगार्डिंग भी इस वीडियो में हम पूरा डिटेल में आपको बताने वाले हैं। तो बच्चों, अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के लिए आपको बीसीईसी काउंसलिंग के वेबसाइट पर आपको जाना होगा और यहाँ पे देखिए कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में थर्ड राउंड AYUSH UGMAC का ऑप्शन है, यहाँ पर करना है आपको क्लिक। क्लिक करने के बाद आपने जो चॉइस फिलिंग किया था, चॉइस फिलिंग के समय आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया था वो पासवर्ड, UGMAC आईडी और सिक्योरिटी पिन डाल के आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना है। जैसे ही आप UGMAC आईडी, पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन इंटर करेंगे, then आपको साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके फ़ोन और ईमेल पर जो है वो पासवर्ड जाएगा। आपको सारे तरीके सही से फिल करना है, कुछ रॉन्ग जो है वो दिखा रहा है। फाइनली जो है मेरा अकाउंट लॉगिन हो चुका है। प्रोसेस करने के लिए आपको अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर ओटीपी जो है वो सेंड करना होगा। सेंड करने के बाद आपको ओटीपी जो है यहाँ पे इंटर करना है। जैसे ही आप अपना ओटीपी इंटर करेंगे then आपको लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फाइनली आप अपने काउंसलिंग पोर्टल पर आ चुके हैं। यहाँ पे देखिए टोटल 22 कॉलेजेस थे, मैंने 3 फिल किया था, उन-, 19 कॉलेज अनफिल थे और चॉइस लॉक था। सीट अलॉटमेंट रिजल्ट चेक करने के लिए आपको यहाँ पे सीट अलॉटमेंट रिजल्ट के ऑप्शन पर आ-, क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे, अगर आपका सीट अलॉटमेंट नहीं होता है तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा कि you have not allotted any seat in this round. अगर इस टाइप से अगर आता है seat allotment result view willingness, तो समझिए कि आपको सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो है वो हो चुका है। सीट अलॉटमेंट चेक करने के लिए यहाँ पे सीट अलॉटमेंट रिजल्ट का ऑप्शन है, इस पर करना है आपको क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं इस बच्चे को सेकेंड राउंड में भी यही कॉलेज मिला था और इसने अपग्रेड किया था, तो इसको बीएमएस जो है वो नहीं मिला है और इसका रैंक 307 है यूआर में, ठीक है। तो इस बच्चे को इसी कॉलेज में एडमिशन लेना है तो विलिंगनेस अब आ-, आपको करना है विलिंगनेस सबमिट, ठीक है। जिस बच्चे को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है वो जो वैकेंसी स्ट्रे राउंड में उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, नहीं तो जो आज लास्ट डेट था यूपी आयुष प्राइवेट कॉलेजेस का, अगर प्राइवेट कॉलेज लेना चाहते हैं तो कुछ ना कुछ कॉलेजेस जो है उसमें सीट खाली रहेगा। तो अब क्या करना है कि अब अपग्रेडेशन नहीं होगा, ठीक है। अब आपको करना होगा यहाँ से फ्रीज। फ्रीज करने के लिए सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपने जो पासवर्ड सेट किया था रजिस्ट्रेशन के समय, वो पासवर्ड जो है वो आपको इंटर करना है देन आपको यहाँ से सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। देन आपके फ़ोन पर एक बार फिर जो है वो ओटीपी जाएगा। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है वो ओटीपी इंटर करना है आपका अपना सीट अलॉटमेंट लेटर जो है वो डाउनलोड करने के लिए। देन आप ओटीपी इंटर करेंगे, उसके बाद सबमिट विलिंगनेस के ऑप्शन पर जो है वो आपको क्लिक कर देना होगा। फाइनली आपका विलिंगनेस सबमिट हो गया। यहाँ पे आप अपग्रेड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप एडमिशन ले लेते हैं किसी कॉलेज में तो आप वैकेंसी स्टे राउंड में भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, आपको एडमिशन लेना ही पड़ेगा। उसके बाद सीट अलॉटमेंट रिजल्ट डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे देखिए सीट अलॉटमेंट लेटर का ऑप्शन है और यहाँ पे क्लिक करके आप अपना seat provisional seat allotment letter जो है वो यहाँ से इस तरीके से आप अपना सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो है, जो पीडीएफ है उसको डाउनलोड कर लेंगे, क्योंकि आप जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएंगे तो वहाँ आपसे ये डॉक्यूमेंट जो है वो मांगा जाएगा, तभी आपका एडमिशन जो है वो पॉसिबिलिटी जो है वो हो पाएगा एडमिशन। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, एक बिहार में एक काउंसलर है राहुल राज करियर काउंसलिंग करके, वो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिससे पैसा ठगा है उल्टा पुल्टा रैंक बता करके। बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनका बहुत अच्छा स्कोर था, उसका कहना ये होता था कि आपको कॉलेज नहीं मिलेगा, ये होगा, मैं करवा दूंगा, तो बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार करके उसने पैसा ठगा है। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका पैसा ठगा है, उनको सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ है और वो अभी फ़ोन नहीं उठा रहा है। मैं जो भी बातें कह रहा हूँ मेरे पास इसका प्रूफ है, मैं बिना प्रूफ के कोई चीज़ें नहीं करता हूँ। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका वो कॉल नहीं उठा रहा है। एक बच्चा जो था उसका 570 प्लस नंबर था, उसने उसको बताया कि तुम्हारा कॉलेज अलॉट नहीं होगा और उस अलॉट के कारण उसने क्या किया कि बच्चे को गलत सलत डायरेक्शन बता करके, गलत इन्फॉर्मेशन दे करके बीस हज़ार रुपया में काउंसलिंग के लिए बात की। बच्चे को जब सही इन्फॉर्मेशन मिला तो उसने फिर भी आधा पेमेंट किया और आधा पेमेंट नहीं करने के कारण उसका ये कहना था कि तुम्हारा सीट जो है वो कैंसिल हम करवा देंगे, नहीं तो तुम हमारा पैसा दो। यानी कि सीधी सी बात है कि वो बच्चे को धमकी देता है सीट कैंसिल करवाने के लिए। उसका भी प्रूफ जो है वो मेरे पास है। बहुत जल्द इस पर एक एपिसोड जो है ये राहुल राज करियर काउंसलिंग पर होने वाला है। जिस भी बच्चे के साथ फ्रॉड हुआ है या जिस भी बच्चे से पैसा लिया है, पैसा नहीं दे रहा है, फ़ोन नहीं उठा रहा है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप लोग उस पर कॉल करके, मैसेज करके आप हमें प्रूफ भेजिए, उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा और बहुत जल्द से जल्द जो है इस पर एफआईआर होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आता है वैकेंसी स्टे राउंड के रिगार्डिंग, अभी जो है ओपनिंग क्लोजिंग रैंक जो है वो नहीं आया है। जब आप सीट अलॉटमेंट रिजल्ट यहाँ पे चेक करने के लिए आएंगे तो यहाँ पे सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो है वो नहीं दिखा रहा है, थोड़ा सा इंतजार करेंगे, यहाँ भी शो होने लगेगा। उसके बाद ओपनिंग क्लोजिंग रैंक जो है वो भी आ जाएगा और आठ से दस दिन के बाद आपका वैकेंसी स्टे राउंड के रिगार्डिंग भी नोटिफिकेशन जो है वो आ जाएगा। तो चैनल को फॉलो करते रहिए, व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड हो जाइए, सारा इन्फॉर्मेशन आप सबको मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।